मैं श्रीमती देखा महता, आज की वेली पाठियों जना है हिंदी गद्धि साहित्य का विकास और गद्धि की विधाएं हिंदी गद्धि साहित्य का विकास आधनिक युग की तेन है हिंदी साहित्य की विकास को दो रूपों में बाटा गया है पध्यात्मक विकास और गध्यात्मक विकास जैसा कि हम जानते हैं पध्य अर्थात कावि या कविता और गध्य अर्थात कहानी, एकांकी, नाटक, निबंध, इत्यादित गद्धी किसे कहफे हैं? गद्धी अर्थात छंद विधान एम लएके बंधन से मुक्त रचना गद्धी कहलाती है। हमारी पाठ्थे वुस्तक में गद्धी की विविने विधाएं संक्रित होती हैं जैसे कहानी, निबंध, जीविनी, संस्मरन, रेखाचत, रत्यादी। तो आज हम इनी गद्धी विधाओं पर विस्तार से बात करेंगी। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को आचारे रामचेदर शुकल ने गद्धी काल कहकर पुकारा है। समस्त देश को नवजागरन का संदेश दिया। उनकी अनुसार साहित्य की उन्नती देश और समाज की उन्नती है और हर समय उनका यह वाक्य प्रासंगिक है। अब हम बात करेंगे गर्दी की विधाओं की, गर्दी की विधाओं को भी दो भागों में विभाजित किया जा सकता है, प्रथम गर्दी की प्रमुख विधाओं और दूतिय गर्दी की गौन विधाओं, पहले हम गर्दी की प्रमुख विधाओं को जानेंगे समझेंगे, सर निबंध गर्दी की उसरचना को कहते हैं जिसमें लेखक किसी भी विशय पर अपने विचारों को सिमित, सजिव, स्वच्छन्द एवं सूव्यवस्थित रुप से भिव्यक्त करता है। विचारक हट्सन के अनुसार, जिस प्रकार हेट तांगने के लिए कोई भी खूटी काम दे सकती है, उसी प्रकार निबंध किसी भी विशय पर लिखा जा सकता है। रामचन शुक्ल, भार्तेंदू, हरिष्चंद्र, बावुगलाबराय, इत्यादी। दूसरी गर्दी की विधा है कहानी। कहानी विधा से हम सभी परिचित हैं। कहानी गर्दी की सरवाधिक लोकप्रिय और मनोरंजक विधा है। कहानी में जीवन के किसी एक पक्ष का कल्पना प्रधान हिदय इस्परश्री वर्णन होता है। प्रमुप कहानिकार की रूप में हिंदिय साहित्य में हम मुन्शी प्रेमचंद को जानते हैं। जैशंकर प्रसाद, जैनेंद्र, इत्यादी कई कहानिकार हिंदिय साहित्य को मिले हैं। वर्तमान में कहानी का एक अन्य रूप भी सामने आ रहा है, वह है लगुकथाएं. लगुकथाएं वर्तमान में अत्तिधिक लोकुप्रिय हो रही हैं और लिखी जा रही हैं. यह कहानी का त्यंत छोटा रूप है. अगली विधा है उपन्यास गति साहित की वह विधा है जिसमें मानो जीवन का विस्तरत अम संपुर्ण बढ़नन होता है उपन्यास में युगीन प्रवरत्यों को चित्रत किया जाता है लेखन का विशय प्रायाह सामाजिक होता है एतिहासिक, राजनेतिक, मनोवज्यानिक, पौरानिक, आंचलिक, जासुसी, क्रान्तिकारी, कोई भी विशय लिया जा सकता है या होता है उपन्यास भी हिंदि साहित्य की एक लोगप्रिय और प्रचलित विधा है प्रवक उपन्यास क्यार के रूप में हम जानते हैं मुश्री प्रेमचन, जैशंकर प्रसाद और भी कई उपन्यास कार नहिंदी साहित्य को प्रसिध्धी दिलाई है अगली विधा है नाटक हिंदी में नाटक लिखने का प्रारंभ पद्धि से माना जाता है पद्धि और गद्धि से मिले जले रूप से नाटक प्रारंभ में लिखे गए किन्तु आज नाटक गद्धि की प्रमक विधा मानी जाती है नाटक का आकार बड़ा होता है साथ में प्रासंगे कथाएं होती है नाटक में पात्रों की संख्या अधिक होती है गद्धी की यह द्रिश विधा है, मंच पर नाटक को अभिनित किया जा सकता है प्रमुक नाटक कार की रूप में भी हम भारतियंदु हरिष्चंद और जैशंकर प्रसाथ को मानते हैं और भी कई नाटक कार हिंदि साहित्य में हुवे हैं अगली विधा है एक आंकी एक आंकी जैसा की नाम से ही प्रतित हो रहा है एक आंक वाले नाटक को एक आंकी कहा जाता है एक आंकी में जीवन के किसी एक खंड को प्रस्तुत किया जाता है एक आंकी नाटक की अपिक्षा आकार में छोटी होती है पात्रों की संख्या भी एक अंकी में कम होती है यह भी एक द्रिश्य विधा है और रंगमंच पर प्रस्तुत की जाती है और आकार में छोटे होने के कारण अधिक लोकप्रिय है प्रमो के अंकी कारों के नाम है रामकुमार वर्मा, जग्जिश चंद्रमाथूर, उदेश अंकरभट ऐसे कई नाम लिए जा सकते है इस प्रकार गर्दिकी प्रमक विधाए होई अगले वीडियो में हम गर्दिकी गौण विधाओं पर बात करेंगे